नमश्कार दोस्तों फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे आज हम बात करेंगे ड्रग Corporation came के बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे इस दवाई के उप्योग़ों के बारे में साथ की साथ जानेंगे इसके Contra Indications के बारे में कि किन Conditions में आपको ये दवाई उपयोग में नहीं लेनी है इसके अलावा इसके Side Effects के बारे में जानेंगे और साथ के साथ जानेंगे इसकी Doze के बारे में और भी बहुत कुछ जानेंगे इस दवाई के बारे में तो इसलिए इस वीडियो को आप बिल्कुल आखरी तक देखना और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज बेना सब्सक्राइब करें मच जाए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और भी बहुत सारे वीडियोज आने वाले हैं चलिए शुरू करत है दोस्तों सबसे पहले जानते हैं फैमोटिडीन दवाई के उपयोग के बारे में देखे दोस्तों इस दवाई का सबसे बड़ा उपयोग पेट में हो रही ऐसीडिटी की वज़े से अलसरस जो बन जाते हैं उसके treatment में किया जाता है दोस्तों साथ की साथ जो कट्टी डकारें आने लग जाती है acidity की वज़े से जिसे gastroesophageal reflex disease भी बोलते हैं जिसे GERD भी बोलते हैं उस condition में इस दवाई का उपयोग किया जाता है साथ की साथ यदि छाती में जलन हो रही है acidity की वज़े से तो इस दवाई का उपयोग किया जाता है दोस्तों फैमोटीडीन का जो में जो उपयोग है दोस्तों वो हम कहें तो सिर्फ और सिर्फ पेट में acidity के treatment में होता है इसके लावा दोस्तों अगर हम बात करें कि ये किस तरीके से acidity को कम करती है दोस्तों तो दरसल दोस्तों हमारे पेट में H2 receptors होते हैं अब दोस्तों ये जो H2 receptors होते हैं वो present होते हैं periental cells के अंदर और ये H2 receptors activate करते हैं proton pumps को और इन proton pump के activation से क्या होता है हमारे पेट में acidity बढ़ने लग जाती है तो ये जो दवाई होती है famotidine ये दवाई इन H2 receptors को block करती है जो H2 receptors periental cells में present होते हैं वो activate नहीं हो पाते हैं और जो acidity है पेट में वो कम होने लग जाती है तो दोस्तों इस तरीके से ये दवाई हमारे body पर act करती है आईए दोस्तों जानते हैं इसके contraindications के बारे में देखिए दोस्तों इसका एक ही contraindication है यदि पहले किसी को allergy हुई है इस दवाई से तो वापस इस दवाई का उप्योग नहीं करना है दोस्तों अगर हम बात करें side effects की तो इसके dizziness किसी को हो सकती है headache हो सकता है या फिर constipation या फिर diarrhea तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि हर patient में ये side effects देखने को मिले किसी किसी patient में ये side effects देखने को मिल सकते हैं दोस्तों अगर हम बात करें dose की तो इसकी रात को सोते समय या फिर एक time की जो dose है वो होती है 40 mg और यदि हम इसको दो dose में डिवाइड करें तो 20 mg दो time के लिए 8 week तक हम इसकी dose ले सकते हैं ताकि जो ulcers में क्या होता है धीरे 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 आराम आता है तो ये जो दवाई होती है वो acidity को कम करती है और ulcers में आराम देती है तो दोस्तों इसकी जो profile access दवाई है जो लंबे time तक है दिया आप ले रहे हैं तो 20 mg भी इसकी जो dose है वो ले सकते हैं दोस्तों इस दवाई के injections भी available होते हैं जो कि patients में दिये जाते हैं ulcers को कम करने के लिए आई ये दोस्तों जानते हैं इसकी availability की तो market में injection भी available होता है 10 mg पर ml का दोस्तों इस दवाई को लेने के बाद में आपको monitor करना है कि आपको कितना ulcers में आराम आया है patients में जो symptoms होते हैं acidity के वज़ए से वो कितने कम हुए हैं वो भी note करना बहुत जरूरी है दोस्तों ये था famotidine दवाई के बारे में ये वीडियो आपको कैसा लगा हो please आप comment करें इस वीडियो को जरूर लाइक करें और मेरे चैनल को जरूर subscribe करें ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद